दैत्य गुरु, जी हाँ दैत्य गुरु, सही सुना आपने बिल्कुल। और दैत्य शुक्र, यानी कि जिन्होंने देवताओं को और राक्षसों को शिक्षा दी, देव गुरु और शुक्र बहुत महत्वपूर्ण ग्रह हैं ज्योतिष में। और दैत्य गुरु शुक्र की राशि में देवगुरु बृहस्पति का आगमन होने जा रहा है एक मई को। अब इन राशियों पर देवगुरु बृहस्पति की रहेगी विशेष कृपा। और टोटल नंबर ऑफ राशि कितनी है? मेरे पास है आठ। अब आठ में से कुछ पर एवरेज फल रहेगा और कुछ पर रहेगा बेस्ट, यानी कि एक्सीलेंट। अब वो कैसे रहेगा उसको मैं कैटेगराइज करूंगा अपनी वीडियो के अंदर, इसलिए आप वीडियो को पूरा सुनना, अंत तक सुनना। अब जहां मैं ये बोलूं कि अच्छा रहेगा तो कुछ ऐसी भी राशि होंगी जिनके साथ प्लस और माइनस दोनों चलेगा, अच्छा और बुरा, और कुछ ऐसी हैं जिनके लिए सिर्फ अच्छा ही अच्छा होगा, उनके लिए बुरा नहीं है। तो आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करता हूं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि तुरंत सारी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच सके और आप भी इन वीडियोस के माध्यम से अपने जीवन को संवार सकें और आपका भी जीवन आनंद में हो सके। यही शुभकामनाएं मैं आपको देना चाहूँगा, यही बधाई मैं आपको देना चाहूँगा। और देवगुरु बृहस्पति का 12 वर्ष के बाद जो ये वृषभ राशि में ट्रांजिट हो रहा है, इसके शुभ परिणाम बहुत शुभ रूप में आपको प्राप्त हों। तो आइए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले नंबर पर मैं वृषभ राशि को ही लेना चाहूँगा। अब मैं वृषभ राशि को सबसे पहले नंबर पर देखिए दोस्तों इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि वृषभ राशि के स्वामी जो होते हैं ना, वो खुद देवगुरु ये दैत्य गुरु शुक्र होते हैं। अब क्योंकि इन्हीं की राशि के अंदर ट्रांजिट हो रहा है देवगुरु का, तो आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ बैठे भी हुए हैं महाराज गुरुदेव, और एक तारीख को यहाँ पर ये आ जाएंगे दोपहर में एक बजकर पचास मिनट पर। अब ऐसी स्थिति में ये लेकर के क्या आ रहे हैं, ये बड़ा महत्व रहेगा। अब मैं आपको एक चीज़ बहुत स्पष्ट बता देता हूँ, उनके पास तो डिपार्टमेंट दो ही हैं। एक डिपार्टमेंट तो है लाभ का, ये बारह नंबर जहाँ लिखा है, और एक डिपार्टमेंट है आयु का। अब आयु को लेके और लाभ को लेकर के आपके शरीर पर आकर के बैठेंगे। अब ऐसी स्थिति में एक चीज़ बहुत क्लियर बोल देता हूं, क्योंकि मेरी आदत है साफ साफ बोलने की, हेल्थ के ऊपर तो नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा आगे आने वाले बारह महीनों तक, बट लाभ के लिए ये काफ़ी हद तक ठीक हो जाएंगे, आपको लाभ दे देंगे। क्योंकि ज्योतिष का नियम है कि यदि लाभेश शरीर पर आकर के बैठ जाए तो वो लाभ देता है, लाभकारी परिस्थितियों का निर्माण करता है। तो ये एक पॉजिटिव साइन है आपके लिए।
अब मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि जो देवगुरु बृहस्पति हैं वो संतान की भी उन्नति कराएंगे आपकी, और साथ में आपके दाम्पत्य जीवन को भी बेटर करेंगे और आपके विदेशों में या देश विदेश में काफ़ी ज़्यादा आना जाना लगा रहेगा, ऐसा भी एक योग बनाएंगे। परंतु ये भाग्य के घर को देख रहे हैं तो ऐसी स्थिति में थोड़ा सा स्लो करेंगे क्योंकि इनकी दृष्टि अच्छी नहीं है। तो एक तरीके से जो भी रिजल्ट आपको मिलेंगे वो थोड़ा सा स्लो ज़रूर मिलेंगे, बट लाभ आपको आएगा। तो ये मैंने बेस्ट राशि के बारे में अभी आपसे बात करी। अब मैं जिस राशि के बारे में बात करने जा रहा हूं उस राशि का नाम है दोस्तों कर्क। अब कर्क राशि बड़ी महत्वपूर्ण होती है और वो इसलिए होती है क्योंकि इस राशि के स्वामी चंद्रमा होते हैं और देवगुरु जो बृहस्पति हैं उनके पास जिम्मेदारी भाग्य की आ जाती है और एक रोग की आ जाती है, और गोचर करेंगे प्रॉफिट के घर पर। ये देखिए यहाँ देवगुरु बृहस्पति का गोचर हो जाएगा इस घर में, और यहाँ पर देवगुरु का बैठना ज्योतिष में बहुत ही अच्छा होता है, काफ़ी लाभदायक और आनंददायक होता है, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। तो आप जो Kundli अब आपके सामने दिख रही है ये रही कर्क राशि और देवगुरु बृहस्पति ये रहे लाभ के घर में, और डिपार्टमेंट एक तो बारह नंबर का है इनके पास और एक यहाँ नौ नंबर लिखा है यहाँ का डिपार्टमेंट है। अब ऐसी स्थिति में ये आपको जो फल देंगे स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से अच्छा नहीं देंगे, हेल्थ पर, लीवर पर, किडनियों पर आपके बुरा प्रभाव पड़ेगा, ये मैं आपसे कह देना चाहता हूँ। बट भाग्येश होकर के लाभ पर बैठे हैं तो लाभ आपको निश्चित तौर पर दे देंगे, यानी कि थोड़ा सा बल आपको यहाँ अवश्य प्राप्त होगा और संतान की उन्नति भी आपकी अच्छी करवाएंगे। इसके बाद मैं जिस राशि के विषय में बात करना चाहता हूँ उस राशि का जो नाम रहेगा वो है सिंह। तो सिंह के दोस्तों आपकी जो ग्रह स्थिति रहेगी उसके अनुसार ये कहा जा सकता है कि देवगुरु बृहस्पति एक तो आपकी उन्नति के लॉर्ड हैं। देवगुरु बृहस्पति नीति शास्त्र विद्वानता, education, competitive exams, higher study के लॉर्ड हैं और बैठे हैं कैरियर पर, यानी कि बुद्धि का कर्म के साथ संबंध बनेगा। ये एक पॉजिटिव साइन है। कैरियर की भी को भी एक बल प्राप्त होगा और सकारात्मक ऊर्जा का वास होगा। विद्यार्थियों के लिए समय बहुत विशेष रूप से अच्छा रहेगा, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। यानी कि अब आपको मेहनत बढ़ानी है, एक साल का समय अच्छा है। और इनफैक्ट सिंह राशि में रहते हुए देवगुरु बृहस्पति आपके पैसे को भी देखेंगे, यानी कि धन के घर को देखेंगे और आपके सुख साधन, प्रॉपर्टी, वाहन को भी देखेंगे, तो इन चीज़ों में इजाफा होगा। बस एक ड्रॉबैक है इसमें कि देवगुरु बृहस्पति स्वास्थ्य को भी वीक करेंगे और इसके अलावा आपके अगर दुश्मनी ज़्यादा है समाज में तो शत्रु पक्ष से आपको कुछ हानि हो सकती है, आपके खिलाफ कोई गुप्त षड्यंत्र हो सकता है। इस बात का ध्यान रखते हुए आपको चलना होगा।
अब मैं आपसे बात करना चाहता हूं नेक्स्ट राशि की, और नाम रहेगा दोस्तों कन्या। अभी जितने भी जातक मुझे फिलहाल कन्या के सुन रहे हैं, आपसे मैं ये कह सकता हूं कि देवगुरु बृहस्पति आपके लिए भाग्य के घर में है और आपके सुख साधन, प्रॉपर्टी, वाहन, जमीन जायदाद के लॉर्ड हैं, माँ के लॉर्ड हैं और साथ में आपके दाम्पत्य जीवन के लॉर्ड हैं और ट्रांजिट करेंगे भाग्य के घर में। ये गोचर सबसे अच्छा है, यानी कि कन्या राशि जो है वो बहुत ज़्यादा एडवांटेज लेगी, काफ़ी अच्छे रिजल्ट कन्या राशि प्राप्त करेगी, ये मैं आपसे कह देना चाहता हूँ, बेझिझक होकर के कह देना चाहता हूँ। तो आपके ऊपर विशेष कृपा रहेगी कन्या राशि वालों देवगुरु बृहस्पति की। अब मैं आपसे बात करना चाहूँगा वृश्चिक राशि के विषय में। देखिए, वृश्चिक राशि के स्वामी मंगल ग्रह होते हैं और देवगुरु बृहस्पति के ये मित्र भी होते हैं मंगल। अब ऐसी स्थिति में इनका आपके लिए जो रिजल्ट रहेगा वो दाम्पत्य जीवन पर रहेगा, प्रॉफिट पर रहेगा, व्यक्तित्व मान सम्मान पर रहेगा और साथ में प्रेम विवाह के दृष्टिकोण से रहेगा। जिन स्त्रियों के विवाह नहीं हो रहे उनका विवाह देवगुरु बृहस्पति करा देगा एक मई के बाद में। एजुकेशन में जिनके बहुत ज़्यादा बाधाएं आ रही हैं, प्रतियोगी परीक्षाओं में असफल हुए जा रहे हैं बार बार, उनको एजुकेशन में विशेष लाभ दे देगा। सरकारी नौकरी में अगर ट्रांसफ़र प्रमोशन रुका हुआ है तो उस काम को करवा देगा, यानी कि रुकावटों को दूर करेगा। बट छोटे भाई बहनों से आपको धोखा मिल सकता है, या जो लोग उम्र में आपसे छोटे हैं और आपके बहुत प्रेमी हैं, जिनके साथ आपका प्रेम भाव ज़्यादा है, ऐसे लोगों से आपको अलर्ट रहना पड़ेगा, वो आपको धोखा दे सकते हैं। तो ऐसी ग्रह स्थिति यहाँ वृश्चिक राशि में मुझे बनती हुई नजर आ रही है। अब मैं आपसे बात करूंगा नेक्स्ट राशि के विषय में। राशि बहुत महत्वपूर्ण है और नाम है मकर। मकर के लिए वैसे तो देवगुरु बृहस्पति अच्छा फल नहीं दे पाते, क्योंकि इनके पास एक तो व्यय है खर्च, और दूसरा इनके पास गला है, साहस पराक्रम है। बट आ जाएंगे फिफ्थ हाउस में तो खर्चे तो बढ़ाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। आपको आ, लोग आपका एडवांटेज भी लेंगे, आपसे फ़ायदा भी उठाएंगे, ये भी मैं कह सकता हूँ। बट ये जिस घर में बैठ रहे हैं वहाँ आपको धन लाभ हो सकता है, अकस्मात कुछ पैसा आ सकता है। इसके अलावा भाग्य का सपोर्ट आपको मिल जाएगा, आपको विदेशों से लाभ प्राप्त हो जाएगा, आपको बड़े व्यापारिक लाभ यहाँ पर प्राप्त हो जाएंगे। और अगर आप विदेशों में रह रहे हैं, वहाँ कार्यरत हैं, तो उस दृष्टिकोण से आपको अच्छे रिजल्ट यहाँ पर प्राप्त हो सकते हैं, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। तो इस प्रकार के रिजल्ट मकर राशि वालों को प्राप्त होंगे। अब जो नेक्स्ट राशि रहेगी ये बड़ी महत्वपूर्ण है और नाम है कुंभ। देखिए, कुंभ राशि में क्या हो रहा है कि देवगुरु बृहस्पति के पास एक तो प्रॉफिट है और दूसरा पैसा है, और बैठेंगे जाके सुख सुविधाओं के घर में और देखेंगे कैरियर को। तो कैरियर के लिए, लाभ के लिए, धन के लिए और सुख सुविधाओं के लिए बहुत सुंदर योग है और बहुत शुभ योग है, यानी कि ग्रह आपके साथ में है। इसके बाद नेक्स्ट नंबर पर जिस राशि के बारे में आपसे मैं बात करना चाहता हूं, उस राशि का नाम रहेगा मीन। तो दोस्तों, आपकी जो ग्रह स्थिति रहेगी उसके अकॉर्डिंग आपका देवगुरु बृहस्पति जहां बैठेगा वहां विशेष रूप से कॉन्फिडेंस को बढ़ाएगा इस एक साल में। अगर आप सिंगर हैं, राइटर हैं या धर्म से जुड़े हुए हैं या धार्मिक गाने लिखते हैं, लेख लिखते हैं, साहित्यकार हैं, आपके लिए अच्छा रहेगा। भाग्य को सपोर्ट मिलेगा, दाम्पत्य जीवन के लिए अच्छा रहेगा, बट मेहनत के अकॉर्डिंग आपको रिजल्ट नहीं मिल पाएंगे, उनमें कमी आपको देखने को मिलेगी। तो ये हैं वो राशियां जिनके ऊपर देवगुरु बृहस्पति की विशेष कृपा रहेगी। अगर आप भी Kundli बनवाना, दिखवाना, पूजा पाठ रख लेना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार।